हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिना अंडा बिना maida के टी टाइम केक की रेसिपी। और आप देख सकते हैं हमारे इस केक में कितनी अच्छी जाली आई है, एकदम spongy केक बना है। क्या आपने कभी किसी केक में इतनी बड़ी बड़ी जाली देखी है? इतना spongy केक बनेगा मुझे खुद को यकीन नहीं हुआ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, super soft है, देख सकते हैं आप बिल्कुल इस तरह से टूट रहा है। और इसका स्पॉन्ज देखिए, देख सकते हैं आप जैसे ब्रेड हम खाते हैं ना, बिल्कुल समझ लीजिए फ्रूट ब्रेड आपकी बन के तैयार हो जाएगी। बस आप जो मेरे बताए हुए प्रोसेस से बनाएंगे तो आपका जो फ्रूट केक है ना बहुत ही ज़्यादा शानदार बनेगा। एक बार इस केक को ज़रूर ट्राई करें। घर में बच्चे तो इसको पसंद करेंगे ही करेंगे, बड़े भी इस केक के फ़ैन हो जाएंगे। तो वे चलिए देख लेते हैं कि इस रेसिपी को कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल में हम एक कप की जितनी सूजी ले लेंगे। सूजी आप इसके लिए मोटी या फिर बारीक कैसी वाली भी ले सकते हैं, जो भी सूजी आप रेगुलर घर में यूज़ करते हैं। इसके साथ ही उसी कप से नाप के आधा कप के जितना हम दही ले लेंगे। दही आपको ताज़ा लेना है, बहुत ज़्यादा खट्टा दही ना लें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपका दही ज़्यादा गाढ़ा है तो आपको इसमें थोड़ा सा पानी मिलाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे मेरा दही थोड़ा सा गाढ़ा था तो मैं यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून के जितना पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके दही में पानी थोड़ा ज़्यादा है तो आपको एक्स्ट्रा पानी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब अच्छे से मिक्स कर दें जिससे कि सूजी और दही अच्छे से मिक्स हो जाए और सूजी की इसमें कोई लम्स ना रहे। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे ढक के रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, जितने में सूजी जो अच्छे से एकदम फूल जाएगी। अब जिस भी बर्तन में आपको केक बनाना है उसे हम पहले अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो आज मैं इस तरह का ये केक टिन यूज़ कर रही हूँ। आप घर के किसी भी बर्तन में, जो स्टील का बर्तन होता है ना, उसमें आप केक को बना सकते हैं। जैसे स्टील का होता है रोटी का डिब्बा या फिर लंच बॉक्स होते हैं, कोई भी होते हैं, थोड़ी छोटी पतीली होती है, उसमें आप केक आराम से बना सकते हैं। उसके ऊपर मैंने बटर पेपर लगा दिया है और उसके ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल से इस तरह से ग्रीस कर दिया है। अब मैं आज ये केक microwave में बनाने वाली हूँ, तो पहले हम microwave को प्री हीटिंग के लिए लगा देते हैं। तो microwave प्री हीट करने के लिए कन्वेक्शन मोड को पहले हम 180 डिग्री पे सेट कर देंगे। देखिए, एक बार दबाएंगे 250, फिर दूसरी बार दबाएंगे 220, फिर 200, फिर 180 डिग्री आ जाएगा। उसके बाद हमें टाइमर सेट करना होता है। तो यहाँ पे 10 मिनट, 1 मिनट और 10 सेकेंड, मेरे पास तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। तो मैं डायरेक्ट 10 मिनट को प्रेस कर देती हूँ क्योंकि मुझे 10 मिनट के लिए प्री हीट करना है। अब स्टार्ट का दबन बटन दबाएंगे और ये देखिए हमारा जो microwave है वो प्री हीट होना शुरू हो चुका है। अगर आपके पास microwave है तो आप बहुत ही आसानी से microwave में केक इजीली बना सकते हैं। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो कढ़ाई को भी 10 मिनट के लिए पहले गर्म होने के लिए रख दें। यहाँ पे हमारी सूजी को भीगे हुए आधा घंटा हो चुका है। सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब इस सारे मिक्सचर को हम क्या करेंगे कि मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसके साथ साथ ही कुछ और चीज़ें भी ऐड कर देंगे। तो आधा कप मैं यहाँ पे चीनी ऐड कर रही हूँ, एक चौथाई कप रिफाइंड ऑयल या फिर आप butter को मेल्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं, एक टीस्पून वनीला एसेंस इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल रही हूँ क्योंकि मिक्सचर मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। अब हम इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। पीसते समय अगर आपको लगे कि मिक्सचर बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, मिक्सी नहीं चल रही है, तब आप इसमें एक से दो टेबल स्पून के जितना पानी और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने अच्छा सा एकदम स्मूथ मिक्सचर बना लिया है। अब हम इसे वापस उसी मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कुछ इस तरह की है। इससे ज़्यादा गाढ़ा आपको नहीं रखना है, थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चार टेबल स्पून के जितना मिल्क पाउडर। वैसे ये डालना ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे ना तो टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। मतलब बिल्कुल जैसे हम मार्केट से ब्रिटानिया के केक खरीद के लाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही होगा। दो तीन टेबल स्पून के जितनी मैंने यहाँ टूटी फ्रूटी डाल दी है, इससे हमारा केक जो है दिखने में अच्छा लगेगा और बच्चों को ये खाने में भी अच्छी लगती है। अब मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि मिल्क पाउडर की इसमें कोई लम्स ना रहे और हमारा बैटर एकदम स्मूथ बन जाए। तो यहाँ पे हमारा बैटर बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं मिल्क पाउडर एकदम बढ़िया से मिक्स हो गया है और कोई लम्स भी नहीं है इसमें। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा और एक चुटकी नमक डाल देंगे। अगर आप butter यूज़ कर रहे हैं रिफाइंड तेल की जगह तो आप नमक स्किप भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर हमारे पूरे बैटर में एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। बस एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें वेट नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, तुरंत ही इस बैटर को अपने ग्रीस किए हुए केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा डालते ही देखेंगे कि हमारा जो केक है ना वो राइज होना शुरू हो गया, मतलब फूलना शुरू हो जाएगा। ऊपर से मैं यहाँ थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और इसमें ऐड कर रही हूँ जिससे कि केक हमारा दिखने में अच्छा बनेगा। ये डालना ऑप्शनल है, अब हमने अंदर तो डाल ही चुके हैं, अगर आपके पास है नहीं तो डालें, नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा microwave भी प्री हीट हो चुका है, दस मिनट हो चुके हैं। फटाफट से हम इसको केक microwave में रखेंगे केक टिन को। फिर से कन्वेक्शन मोड के बटन को प्रेस करते हुए 180 डिग्री पे लाएंगे और इस बार हम 35 मिनट का टाइमर सेट करेंगे। 35 मिनट का टाइमर सेट करने के बाद स्टार्ट का बटन दबाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा केक जो है वो बेक होना शुरू हो गया है। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो प्री हीटेड कढ़ाई में केक टिन को रख के 35 से 40 मिनट तक इसको बेक कर लें या फिर जब तक टूथपिक क्लीन ना निकल आए। यहाँ पे 35 मिनट हो चुके हैं और केक हमारा बिल्कुल बढ़िया से रेडी हो चुका है। मेरा केक टिन थोड़ा सा छोटा पड़ गया था, बैटर थोड़ा सा बाहर गिर गया है, लेकिन केक हमारा एकदम शानदार बना है। मैंने नाइफ़ से चेक करके देख लिया है, नाइफ़ एकदम क्लीन निकला हुआ है। microwave को ऑफ़ करेंगे और इस केक को ना थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। कम से कम आधा घंटा आप इसको ठंडा होने के लिए ज़रूर रखें। आधे घंटे के बाद ही आप इसको केक टिन में से निकालें, जब तक केक पूरा अच्छे से ठंडा ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक घंटा इसको रख लिया है, मेरे पास टाइम था इसलिए मैंने एक घंटा रखा है। केक हमारा यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। जब केक टिन आपको हाथ लगाने में बिल्कुल ठंडा लगे तभी आप इसको इस तरह से डीमोल्ड करें। अब किसी नाइफ़ की हेल्प से इसके किनारों को पहले थोड़ा लूज़ कर लेंगे और उसके बाद हम इसको डीमोल्ड करेंगे। बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाता है और जो बेटर पेपर लगाया था हमने ये इस पे से निकाल देंगे। और आप देख सकते हैं हमारे केक में कितनी जालियाँ दिख रही हैं, अभी से ही देख सकते हैं पीछे बैक साइड में।
और यहाँ ऊपर से देखिए कितना सॉफ्ट और कितना spongy बना है। और यहाँ पे एक स्लाइस मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मुझे तो इसको काटने से ही पता चल रहा है कि ये कितना सॉफ्ट बना हुआ है। फ्रेंड्स, जब मैंने ये केक बनाया तो मुझे खुद को यकीन नहीं हुआ था कि ये इतना सॉफ्ट और इतना जालीदार बनेगा। और इसमें इतनी बड़ी बड़ी जाली आई थी, जैसे ढोकले में जालियाँ होती हैं ना इतनी बड़ी बड़ी, उसी तरह की जाली आई है। और टेस्ट इसका इतना ज़्यादा शानदार था, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। आप एक बार इस तरह से ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी। और ट्राई करने के बाद रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भी ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे सारे केक को इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है। ये देखिए कितनी अच्छी, कितनी बड़ी बड़ी जाली आई है और टूटी फ्रूटी डालने से हमारा केक कितना कलरफुल बना है। बच्चों को तो इस तरह की चीज़ें बहुत अच्छी लगती है। और साथ साथ ही हमने इसको सूजी से बनाया है तो ये बहुत ज़्यादा अनहेल्दी नहीं है, मतलब आप इसको बच्चों को आराम से खिला सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक स्लाइस उठा के भी हाथ में दिखा देती हूँ कि ये देखिए कितना सॉफ्ट और एकदम spongy बना हुआ है। देख सकते हैं आपको हाथ में लेने से ही देखिए कितना सॉफ्टली एकदम टूट रहा है। और स्पॉन्ज देखिए इसका और जालियाँ देखिए। फ्रेंड्स, मैं तो आज शाम की चाय के साथ इस केक को एंजॉय कर रही हूँ। आप भी इसे ट्राई करें और एंजॉय करें। Thank you so much for watching.